चुनाव के लिहाज से साल दो हज़ार तेईस और दो हज़ार चौबीस की अहमियत क्या है, ये बात तो किसी से छिपी नहीं। दो हज़ार तेईस में नौ राज्यों में विधानसभा चुनाव और दो हज़ार चौबीस में लोकसभा का चुनाव। साफ है कि दो हज़ार तेईस की तस्वीर दो हज़ार चौबीस का सेमीफाइनल होगी और यही वजह है कि देश की सबसे बड़ी पार्टी bjp ने राष्ट्रीय कार्यकारिणी की दिल्ली बैठक में अपनी चुनावी रणनीति को महज राजनीतिक नहीं बल्कि उसे सामाजिक भी बनाने की मुनादी कर दी है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने bjp नेताओं और कार्यकर्ताओं को कड़ा संदेश दिया है कि वो मुस्लिम समुदाय के बारे में गलत बयानबाजी ना करें, देश में मुसलमानों के बीच जाकर उनसे मुलाकात करें। प्रधानमंत्री ने खासतौर से पढ़े लिखे मुस्लिम प्रोफेशनल लोगों तक अपनी बात पहुंचाने के लिए bjp कार्यकर्ताओं का आह्वान किया। उन्होंने नाम लेकर पसमांदा और वोहरा समाज के मुसलमानों से पार्टी कार्यकर्ताओं को जाकर मुलाकात करने, उनकी बात सुनने का निर्देश दिया। पीएम ने यहां तक कहा कि अनावश्यक फिल्मों के खिलाफ बयानबाजी ना करें। bjp को चाहिए और विस्तार। नौ राज्यों में होने वाले चुनाव में bjp उन प्रदेशों में भी अपना वोट बैंक बढ़ाना चाहती है जहां पार्टी की सत्ता नहीं है। पार्टी पर पहले बनियों की पार्टी का ठप्पा लगा था, उसके बाद पार्टी सवर्णों की पार्टी हो गई, पर पिछले दो लोकसभा चुनावों और कई विधानसभा चुनावों के बाद पार्टी का ओबीसी वोटर्स भी आधार किसी भी अन्य दल के मुकाबले बढ़ा है। bjp के लिए अब केवल अल्पसंख्यक समुदाय ही पैठ बनानी बची है। नॉर्थ ईस्ट से लेकर जम्मू कश्मीर तक में bjp को अगर छा जाना है तो सीधा मतलब है कि अल्पसंख्यक समुदायों में भी पैठ बनानी होगी। राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पार्टी नेताओं और कार्यकर्ताओं को देश के बॉर्डर क्षेत्रों में जाकर हालात को देखने और काम करने की भी नसीहत दी। उनका इशारा साफ तौर पर नॉर्थ ईस्ट के राज्यों की तरफ था। दो हज़ार तेईस में नागालैंड, मेघालय, मिजोरम के साथ त्रिपुरा में भी विधानसभा का चुनाव है। लगातार बढ़ रहा bjp का मुस्लिम वोट शेयर। सर्वे बताता है कि राष्ट्रीय स्तर पर bjp का मुस्लिम वोट शेयर लगातार बढ़ रहा है। सी एस डी एस के सर्वे के मुताबिक साल दो हज़ार नौ के लोकसभा चुनाव में bjp को महज चार फीसदी मुस्लिम वोट मिले थे, जबकि साल दो हज़ार चौदह के लोकसभा चुनाव में ये वोट शेयर बढ़कर दोगुना से भी ज्यादा यानी कि नौ फीसदी हो गया। लेकिन साल दो हज़ार उन्नीस के लोकसभा चुनाव में bjp ने खासतौर पर congress पार्टी के मुस्लिम वोट बैंक में बड़ी सेंध लगाई और ये बीस फीसदी तक पहुंचा।
मुस्लिम वोट शेयर की बढ़ोतरी की ग्रोथ देखें तो हर चुनाव में दोगुनी होती गई है। bjp के लिए मुस्लिमों का ये वोट शेयर उत्साहवर्धक है। ऐसे में bjp अब ये नहीं चाहती कि आगामी चुनावों में मुस्लिम वोट शेयर में कमी आए। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर छवि सुधारने की bjp की कवायद। पिछले कुछ सालों में अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भारत के खिलाफ खूब बयानबाजी हुई है। साल दो हज़ार दो के गुजरात दंगे के बाद से ही भारत में अल्पसंख्यकों की सुरक्षा को लेकर निशाना साधा जाता रहा है। उसके बाद अमेरिकी आयोग ने साल दो हज़ार नौ में ओडिशा के कंधमाल में ईसाई पर हमले को लेकर सवाल खड़े किए। हाल ही में अमेरिकी विदेश मंत्री एंटनी ब्लिंकन ने भी भारत में अल्पसंख्यकों की सुरक्षा को लेकर बयान दिया। एंटनी ब्लिंकन ने U S C I R F की रिपोर्ट का हवाला दिया था, जिसमें साल दो हज़ार इक्कीस में भारत में धार्मिक स्थितियों में गिरावट की बात की गई। इस रिपोर्ट पर भारत में कड़ी प्रतिक्रिया व्यक्त की गई थी, लेकिन इससे अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भारत की मौजूदा छवि पर एक नई बहस छिड़ गई थी। जाहिर है, जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के ताजे बयान को अगर bjp नेता और कार्यकर्ता साध लेते हैं तो U S C R तो U S C I R F की रिपोर्ट में सुधार होगा और इससे चुनाव पर बड़ा फर्क पड़ेगा। इस्लामिक कंट्रीज के बीच पाकिस्तान को झटका देना bjp का मकसद। हालांकि भारत बार बार कह चुका है कि अल्पसंख्यकों के मामलों में पाकिस्तान को पहले अपने गिरेबां में झांकना चाहिए, क्योंकि पाकिस्तान में अल्पसंख्यकों की कैसी स्थिति है ये जग जाहिर है। इसके बावजूद पाकिस्तान अक्सर भारतीय मुसलमानों पर पासा फेंकता रहता है। पाकिस्तान जम्मू कश्मीर में सालों से मुसलमानों को भारत के खिलाफ भड़काता रहा, लेकिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जम्मू कश्मीर की तस्वीर बदलने का भी आह्वान किया है। प्रधानमंत्री bjp कार्यकर्ताओं को बॉर्डर एरिया में जाकर काम करने की नसीहत दे रहे हैं, तो इसका सीधा संबंध जम्मू कश्मीर से भी है। कश्मीर मुस्लिम बहुल्य क्षेत्र है। मोदी सरकार लगातार वहां सुधार और विकास को तरजीह दे रही है। हालांकि जम्मू कश्मीर में इस साल चुनाव होंगे या नहीं ये तो साफ नहीं है, लेकिन bjp का मिशन कश्मीर जाना पहचाना है। सबका साथ सबका विकास को और ज्यादा बढ़ाना, चरितार्थ करना प्रधानमंत्री मोदी का सबसे लोकप्रिय नारा है। सबका साथ सबका विकास। साल दो हज़ार चौदह से ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने दलित पिछड़े वर्ग को साथ लेकर चलने की बात कही। अपने इस मिशन में पीएम मोदी कामयाब भी हुए। मुसलमानों के वोट शेयर की तरह bjp का ओ बी सी वोट शेयर बढ़ा, जिसकी बदौलत दो हज़ार चौदह और फिर दो हज़ार उन्नीस के लोकसभा चुनाव में bjp को बम्पर जीत मिली है। पसमानदा पर पासा इस बार। मुस्लिम महिलाओं को तीन तलाक से आजादी दिलाने के बाद bjp ने पसमानदा मुसलमानों पर सियासी पासा फेंका है। पसमानदा का मतलब पिछड़ा से है। एक आंकड़े के मुताबिक देश में मुसलमानों की कुल आबादी की पिचासी फीसदी जनसंख्या पसमानदा मुसलमानों की है। आपको याद होगा पिछले साल लखनऊ में पसमानदा मुस्लिम बुद्धिजीवी सम्मेलन आयोजित किया गया था। इसमें प्रदेश सरकार की तरफ से ब्रजेश पाठक भी शामिल हुए थे। यानी ये कहा जा सकता है कि दो हज़ार तेईस और दो हज़ार चौबीस को लेकर bjp पूरी तरह से तैयार है।